Hello friends, welcome back to our channel. हम कर रहे हैं आपका सारे previous year question chapter wise. अभी हम देख चुके हैं आपका, उसमें हमने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी देखे और कुछ इंपॉर्टेंट questions भी देखे, जो कि हमारा चैप्टर था सजीव जगत। आज हम सेकंड चैप्टर के questions करेंगे, जो हर ये क्लास आपको हर दोपहर बारह बजे मिलेगी। आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए नीट वाले बच्चों के साथ, जो कि हिंदी में आपके एग्ज़ाम देने वाले हैं, तो उनके लिए ये क्वेश्चन सीरीज़ बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी। सभी चैप्टर्स को हम क्या करेंगे, फटाफट से देखेंगे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, प्लस आपका ncert में आपको क्रैश कोर्स करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करना है। जब चैनल हंड्रेड के पर पहुंचेगा, हम आपका ncert बेस्ड पूरा क्रैश कोर्स आपको करा के देंगे, जो फ्री ऑफ कॉस्ट होगा। सिर्फ अपने चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब और शेयर करना है। देखिए ये जो क्वेश्चन है ये आपकी प्रीवियस ईयर में पूछे जा चुके हैं, तो इसलिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। किसी भी एग्जाम को देने से पहले आपको उसके एग्जाम का पैटर्न पता होना चाहिए। उसके लिए आपने पाँच से दस साल पुराने क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करना ज़रूरी है। बाकी हम इंपॉर्टेंट questions भी देखेंगे, ncert बेस्ड क्वेश्चन भी देखेंगे। फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करते जाइए, दूसरों के साथ शेयर करते जाइए। जितना ज़्यादा लोगों को आप जोड़ेंगे उतना ज़्यादा आपको इसका बेनिफिट मिलेगा। हर दोपहर बारह बजे आपको ये क्लास मिलेगी। जनरल साइंस के बच्चों का हम टाइम चेंज कर रहे हैं, वो शाम को चार बजे ली जाएगी। जो आपकी क्वेश्चन सीरीज शुरू की है टेन थाउजेंड प्लस क्वेश्चन, वो शाम को चार बजे होगी। तो देखिए आपको जैविक वर्गीकरण चैप्टर का फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, जो कि आपको ऑलरेडी आपकी नीट AIPMT में पूछा गया क्वेश्चन है। फर्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, पांच जगत वर्गीकरण में क्लेमाइडोमोनास तथा क्लोरेला को किस में रखा गया है? तो देखिए क्लेमाइडोमोनास और जो क्लोरेला है, सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज याद रखनी है, ये है शैवाल। ये क्या है? हरे शैवाल। लेकिन यह एक कोशिकीय हरे शैवाल हैं। एक कोशिकीय कोई भी जीव हो वो जगत प्रोटिस्टा के अंदर आता है। सभी एक कोशिकीय यूकैरियोटिक जीवों को कहाँ रखा गया है? जगत प्रोटिस्टा के अंदर रखा गया है। पांच जगत वर्गीकरण में जिन पांच जगतों को दिया गया उनको कुछ लक्षणों के आधार पर दिया गया है। उसमें प्रोटिस्टा का लक्षण है कि सभी एक कोशिकीय यूकैरियोटिक और ज़्यादातर जो होते हैं जलीय होते हैं, वो कहाँ रखे गए हैं? जगत प्रोटिस्टा में रखे गए हैं। और क्लेमाइडोमोनास और क्लोरेला जो है वो क्या है आपका? एक कोशिकीय जीव है। क्लोरेला बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये स्पेस पर भी जो अंतरिक्ष में लोग जाते हैं इसका ही यूज करते हैं, क्योंकि इसमें क्या है, बहुत ज़्यादा मात्रा में प्रोटीन प्रेजेंट होती है। तो ये क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ क्लोरेला के बारे में आपने ये भी याद रखनी है, जो आपके एक्सपेरिमेंट हुए थे वो इस किस किस एल्गी पर हुए थे? क्लोरेला पर हुए थे। जैसे आप फोटोसिंथेसिस प्रकाश संश्लेषण का जो हुआ था वो इसी के ऊपर हुआ था, ठीक है। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, पांच जगत वर्गीकरण पद्धति में निम्न में से किस निम्न में से एक जगत में नीले हरे शैवाल, नाइट्रोजन स्थिरीकरण जीवाणु तथा मैथेनोजेनिक जीवाणु। तो देखिए यहाँ पर समझिए, आपको क्वेश्चन इससे आप कंफ्यूज हो सकते हैं। देखिए जीवाणु सभी सभी जो जीवाणु हैं वो एकमात्र जिस जगत में रखे गए हैं वो जगत मोनेरा है। लेकिन यहाँ पर आपको पूछा गया है नीले हरे शैवाल, तो ध्यान रखना है नीले हरे शैवाल जो होते हैं उनका टेक्निकली जो नाम होता है वो क्या है, साइनोबैक्टीरिया, मतलब साइनो जीवाणु जो होते हैं उन्हें उन्हें आप क्या बोलते हैं, नीले हरे शैवाल बोलते हैं। और वो कहाँ पर हैं, सभी जीवाणु कहाँ पर हैं, आपके जगत मोनेरा के अंदर हैं। नीले हरे शैवाल साइनोबैक्टीरिया के बारे में एक इंपॉर्टेंट चीज़ और भी याद रखनी है कि इन्होंने क्या किया था, सबसे पहले क्या किया था, इस पृथ्वी पर ऑक्सीजेनिक प्रकाश संश्लेषण किया था। मतलब जो जीवाणु ऑक्सीजन, जीवाणु जो फोटोसिंथेसिस प्रकाश संश्लेषण करते थे उसमें वो ऑक्सीजन को मुक्त नहीं करते थे, लेकिन इन्होंने क्या किया, सबसे पहले ऑक्सीजेनिक प्रकाश संश्लेषण किया, जिससे अब आज का जो वायुमंडल हम देख रहे हैं वो कैसा है, जिसमें ऑक्सीजन ऐसे प्रेजेंट है, पहले का ऐसे नहीं था। तो सबसे पहले किसने किया था, नीले हरे शैवाल ने। इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम का क्वेश्चन है। जो भी आपको दूसरे क्वेश्चन बताए जा रहे हैं सारे आपके एग्जाम के क्वेश्चन है। ये सीरीज आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेगी। बायो का टारगेट रखेंगे 360, 360, तो आप देखेंगे 350, 340 आप आराम से स्कोर कर जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा वो है ऑप्शन थर्ड। नेक्स्ट देखेंगे, पांच जगत पद्धति में निम्नलिखित में निम्नलिखित पांच जगत पद्धति में वर्गीकरण का मुख्य आधार है। तो देखिए पांच जगत जो वर्गीकरण दिया गया था उसमें बताया कुछ लक्षणों के आधार पर दिया गया था, उसमें पांच लक्षण आपके लिए गए, उसमें बताना है कि मुख्य आधार क्या है। तो ये आपको क्वेश्चन बहुत बार पूछा जा चुका है, तो उसमें ध्यान रखना है पोषण की जो विधि है, जो पोषण की विधि है वो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट सबसे मुख्य आधार था। और जिसमें हम ये भी देख सकते हैं, आपसे क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि पोषण के आधार पर सबसे अधिक विविधता किस जगत में पाई जाती है, तो ध्यान रखना है जगत मोनेरा में पाई जाती है। फिर देखेंगे यदि पांच जगत वर्गीकरण पद्धति का उपयोग किया जाए तो आर्किया तथा नाइट्रोजन स्थिरीकारक जीवाणु को आप किस जगत में रखेंगे। तो देखिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है आर्किया। आर्की जो बैक्टीरिया जो होते हैं वो क्या है आपके सबसे प्राचीनतम जीवाणु है, मतलब सबसे पहले जो बने थे जी वो क्या है आपके आर्किया हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ जो इनके बारे में ये है, ये है कि इनसे आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है लिविंग फॉसाइल्स कौन है, जीवित जीवाश्म, तो आपको ध्यान रखना है वो कौन है, आर्किया को हम बोलते हैं। बाकी इंपॉर्टेंट लक्षण हम आगे जैसे जैसे क्वेश्चन करेंगे आपको पता चल जाएगा। तो आर्किया पता है आपको जीवाणु है, नाइट्रोजन स्थिरीकरण जीवो, देखिए नाइट्रोजन स्थिरीकरण कौन करता है, जीवाणु करता है। इसकी ज़रूरत क्यों होती है, क्योंकि देखिए इसका रीज़न ये है आपके वायुमंडल में 78% आपको पता है नाइट्रोजन उपस्थित है, लेकिन प्लांट को सबसे ज़्यादा नाइट्रोजन चाहिए, लेकिन वो इसी फॉर्म में इसी तरह से उसको नाइट्रोजन को नहीं ले सकता, इसलिए उसको नाइट्राइट और नाइट्रेट वगैरह में कन्वर्ट करना पड़ता है। ये करते हैं आपके जीवाणु, तब आपके प्लांट्स उनको ले पाते हैं। तो ये हम कहाँ पर रखेंगे, ये रखेंगे जगत मोनेरा में। ऑप्शन फोर्थ आपका करेक्ट हो गया। नेक्स्ट देखेंगे, अधिकतम पोषणिक विविधता किस समूह में पाई जाती है? अभी आपको बताया था कहाँ, जगत मोनेरा में, क्योंकि जगत मोनेरा के अंदर आप देखेंगे कि आपके जो बैक्टीरिया, जो जीवाणु होते हैं वो अलग-अलग प्रकार का पोषण शो करते हैं। वो परपोषी भी होते हैं, स्वपोषी भी होते हैं। स्वपोषी में आपका क्या होते हैं, रसायन संश्लेषी भी होते हैं, प्रकाश संश्लेषी भी होते हैं, परपोषी में आपके मृतोपजीवी भी होते हैं, परजीवी भी होते हैं, बहुत सारे वो न्यूट्रिशन को शो करता है। फिर देखिए, कुछ साइनो जीवाणु में वर्णयुक्त झिल्ली में विस्तार कहलाते हैं, तो ये होगा आपका क्रोमेटोफोर। देखिए जो जीवाणु है उसमें हमें पता है वो क्या है, एक प्रोकैरियोटिक कोशिका है, तो उसमें किसी प्रकार का कोई कोशिकांग तो नहीं है, लेकिन हम फिर भी देख रहे हैं कि उसके अंदर प्रकाश संश्लेषण हो रहा है, जबकि हमें पता है कि वहां पर क्या है, क्लोरोप्लास्ट नहीं है। तो जो प्रेजेंट होता है वो क्या है, क्रोमेटोफोर है। इसीलिए क्या है आपका प्रकाश संश्लेषण से भी संबंधित है, ये भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नॉस्टॉक में वायुमंडलीय नाइट्रोजन को स्थिर करने के लिए विशिष्ट कोशिकाएं हैं। तो देखिए नॉस्टॉक जो है, अभी आपको बताया जीवाणु नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करते हैं, तो नॉस्टॉक जो है एक प्रकार का क्या है, जीवाणु है, नाइट्रोजन स्थिरीकारक जीवाणु है। तो ये किस, जिन कोशिकाओं से करता है वो कोशिकाएं क्या है, हेट्रोसिस्ट हैं। इन कोशिकाओं से ही क्या ये इसके काम के लिए प्रबल है, ठीक है। फिर देखेंगे केंद्रक कला नहीं पाई जाती है, तो देखिए केंद्रक कला प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में नहीं पाई जाती है। उनके केंद्रक को आप क्या बोलते हैं, न्यूक्लियोइड बोलते हैं। और उसमें क्या होता है, मेम्ब्रेन नहीं होती है, झिल्ली नहीं होती है न्यूक्लियस में। अच्छी तरीके से विकसित केंद्रक आपको प्रोकैरियोटिक में नहीं मिलता है। और यहाँ पर प्रोकैरियोटिक का जो उदाहरण है वो क्या है, नॉस्टॉक है, ठीक है। तो उदाहरण आपने सबसे पहले अपनी ncert के याद करने हैं, बाद में किन्हीं इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल की ज़रूरत पड़ेगी जो बार-बार पूछे जाते हैं, पूछे गए हैं, तो हम वो आपको बता देंगे। लेकिन सबसे पहले किसी भी आप प्लांट किंगडम लेने, एनिमल किंगडम लें, आप किसी भी चैप्टर के सबसे पहले जो उदाहरण याद करेंगे वो अपनी ncert का करेंगे। ncert का एक भी उदाहरण आपने नहीं भूलना है। फिर देखिए साइनो जीवाणु को निम्न निम्न में से क्या भी कहा जाता है, क्या कहा जाता है, नीले हरे शैवाल, blue blue green algae. Next question, सबसे प्रचुर मात्रा में पाए जाने वाले प्रोकैरियोट्स दूध से दही बनाने तथा प्रतिजैविकी के उत्पादन में मानवों के लिए उपयोगी हैं, इन्हें किस वर्ग में रखा गया है? प्रोकैरियोट्स किस में है आपके? तो देखिए प्रोकैरियोट्स तो हमें पता है जगत मोनेरा के अंदर आते हैं, लेकिन अभी हमने देखा कि जगत मोनेरा के अंदर बहुत ज़्यादा क्या होती है, पोषण में विविधता पाई जाती है। अब उनको बताना है जो प्रोकैरियोटिक हैं, दूध से दही बनाने में, प्रतिजैविकों मतलब आपका एंटीबायोटिक्स जो होती हैं उनका निर्माण करने में मानवों के लिए उपयोगी है। तो देखिए ज़्यादातर आपकी ये ncert की लाइन है, अधिकांश जो ये बैक्टीरिया होते हैं वो कैसे होते हैं, परपोषी होते हैं, हेट्रोट्रॉफ्स होते हैं। ये आपकी ncert की लाइन है, आप जाकर पढ़ सकते हैं। ऑप्शन सेकंड आपका करेक्ट हो गया। नेक्स्ट देखेंगे, वह जीव जो मेथेनोजन कहलाते हैं प्रचुरता में पाए जाते हैं। मेथेनोजन, देखिए आर्की बैक्टीरिया तीन प्रकार के होते हैं, आपके मेथेनोजन होते हैं। मेथेनोजन का मतलब होता है जो दलदली क्षेत्रों में पाए जाते हैं। फिर आपका हेलोफिल्स होते हैं जो ऐसे एरिया पे पाए जाते हैं जहाँ पे सॉल्ट प्रेजेंट प्रेजेंट होते हैं, लवण प्रेजेंट होते हैं। फिर होता है थर्मो एसिडोफाइल, जहाँ का टेम्परेचर भी बहुत ज़्यादा हो, एसिडिक हो, वहाँ पर जो बैक्टीरिया पाए जाते हैं उनको थर्मो एसिडोफाइल्स बोलते हैं, ठीक है। तो मेथेनोजेंस जो होते हैं ध्यान रखना है वो या तो दलदली क्षेत्रों में पाए जाते हैं या फिर आपके जो कैटल्स होते हैं, गाय भैंस जो होते हैं, इनके रूमिनेंट में, मतलब इनकी आंत का एक पार्ट होता है रूमिनेंट, उसमें पाया जाता है। तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट है, थर्ड आपका करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन मुख्यतः मलजल पर अनॉक्सी जीवाणुओं की क्रिया द्वारा उत्पन्न होती है? तो देखिए जब आप किसी ऐसी जगह जाते हैं, कभी भी आप ध्यान देना जहाँ पर जैसे गोबर वगैरह हो, जैसे भैंस जहाँ पर पाली जाती हैं गौशाला, तो वहाँ पर आप देखेंगे आपको एक स्मेल आएगी जिससे आप आइडेंटिफाई आराम से पहचान सकते हैं कि वहाँ पर क्या है, गोबर की स्मेल आ रही है। तो वो स्मेल किस चीज़ से है, वो है आपका मीथेन गैस से है, उसको आप मार्श गैस भी बोलते हैं। तो यही वो करते हैं, आपके जीवाणु उत्पन्न करते हैं उनके रूमिनेंट में, इसलिए वहाँ पर मीथेन का प्रोडक्शन होता है, उत्पादन होता है। फिर देखिए दलदली क्षेत्रों में तथा गौशाला में प्रबल एक विशिष्ट गंध निम्नलिखित में से किसके द्वारा उत्पन्न गैस के कारण आती है? तो किसके? आर्की बैक्टीरिया। आर्की बैक्टीरिया में भी आपको विशिष्ट प्रकार से पूछा जाए तब क्या है वो आपका हो जाएगा मेथेनोजेंस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, थर्मोकोकस, मेथेनोकोकस तथा मेथेनोबैक्टीरियम किसके उदाहरण हैं? तो देखिए ये आपको जो उदाहरण दे रखे हैं वो आपको आर्की बैक्टीरिया के दे रखे हैं, जिनमें यूकैरियोटिक जीवों के समान हिस्टोन नहीं होता परंतु जिनका डीएनए ऋणात्मक पराकुंडलित होता है। देखिए समझिए, जो प्रोकैरियोटिक होते हैं उनके डीएनए में आपको हिस्टोन प्रोटीन नहीं मिलता है, इसलिए वहाँ पर आप गुणसूत्र जैसा कुछ नहीं पाते हैं, क्योंकि हिस्टोन प्रोटीन डीएनए और प्रोटीन मिलकर आपका क्या बनाते हैं, क्रोमोसोम बनाते हैं, और वो प्रोटीन भी कौन सी होती है, हिस्टोन प्रोटीन होती है, ध्यान रखना।
नेक्स्ट क्वेश्चन, जीवन के तीन डोमेन जीवाणु, आर्किया तथा यूकैरिया में सजीवों के वर्तमान वर्गीकरण के प्रकाश में आर्किया के बारे में कौन सा कथन सही है? आप एक चीज़ को समझिए, आपके ncert में अभी आप पढ़ रहे हैं पांच जगत वर्गीकरण को, लेकिन आपकी ncert में डोमेन के बारे में भी बताया गया है, जिसको एक साइंटिस्ट थे कार्ल बूज, उन्होंने दिया था। उन्होंने बताया, हम सबसे ऊपर पढ़ते हैं कि सबसे ऊपर किसको रखा गया है, जगत को, फिर हम देखते हैं उसके बाद दूसरा आता है वर्ग आता है, इस तरीके से हम जाति तक पहुंचते हैं। लेकिन उन्होंने बताया जगत से ऊपर भी कुछ होता है, वो क्या है, डोमेन। तो उन्होंने पांच जगत जो होते हैं उनको छह में डिवाइड कर दिया, जबकि हम देखेंगे चार तो ऐसे के ऐसे ही हैं आपके, प्रोटिस्टा, कवक, पादप और जंतु, तो ऐसे के ऐसे ही। उन्होंने जो जीवाणु, जो मोनेरा जगत था, उनको दो में बांटा, जीवाणु और आर्किया, और इन तीनों को उन्होंने क्या कहा, तीन डोमेन बोला, ठीक है। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है वो है आर्किया में कुछ विशिष्ट लक्षण होते हैं जो अन्य प्रोकैरियोट तथा यूकैरियोट में नहीं होते हैं। देखिए आर्किया क्या है आपके, एक प्रकार के जीवाणु हैं, इसीलिए इसीलिए वो प्रोकैरियोटिक हैं, उनको किस में रखा गया, जगत मोनेरा में। लेकिन उनमें भी कुछ ऐसे लक्षण होते हैं जो दूसरे जीवाणुओं से अलग होते हैं और यूकैरियोट्स में भी नहीं होते हैं, इसीलिए उनको अलग ही रखा गया। आर्किया में थ्री डोमेन बनाए गए, जीवाणु, आर्किया तथा यूकैरिया, ठीक है। तो ये थे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। कल दोपहर हम 12 बजे टॉप 100 क्वेश्चन देखेंगे जो कि आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन होंगे। तो कल दोपहर की क्लास लेना ना भूलें। जब तक के लिए ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। और जो भी बच्चे आपकी क्लास नाइन्थ और टेंथ में आपके छोटे भाई बहन हैं, उनके लिए आपको कमेंट बॉक्स में एक लिंक मिल जाएगा, या जो जनरल साइंस की प्रिपरेशन कर रहे हैं वहाँ पर जाइए, उनको ncert पढ़ने को बोलिए। वो मेरा दूसरा चैनल न्यू है, तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके उसको सपोर्ट कीजिए। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए। Thank you.